दोस्तो जीरो था काइट application के अंदर अगर आपको funds add करने हैं तो आप सभी को बता दूँ application को जिस तरीके से खुलती हो और आपको funds add करने के लिए यह जो नीचे पांच बटने दिये उसमें लास्ट वाली बटन पर क्लिक करना होता है इस बटन में क्लिक करते ही आपको बहुत टाइप करेंगे जो भी आपको add करना मैं सिर्फ वीडियो पर बसके लिए बना रहा हूं तो 100 रुप आपको दिखाता हूं दूसरा है bank select करना है अगर आपने multiple banks दे रखे तो यहां से आप manage कर सकते हैं कौन सा bank रहेगा अभी मैंने एक ही bank डाला हुआ तो एक ही आपर दिख कर सकते हैं इस पर क्लिक करेंगे तो net banking का साराज कुल जागा लेकिन याद रखिए UPI free होता है नेट बेंकिंगे में 9 रुपीज प्लस GST चार्ज़र लगते हैं वह आपको करना होगा और साथ में फिर आपको अपना UPI का password और ID डाल करके फिर आप payment महां से कर सकते हैं तो फ connection fail हो जाएगा chances नहीं है पूरी तरीके से fail हो ही जाएगा तो आप यहां पर bank select कीजिए जो bank आपने जिरोधा में दे रखा है उसके बाद यहां पर pay का बटन दबाइए और उसके बाद आपने को अपना UPI pin डालना है और आप देख सकते हैं कि जो money है जो funds है वो add हो चुके ह इमीडियेटली आपको जीरोधा पर दिखाई देगा देखिए आपको 163 था 263 हो गया है इतना इजी होता है funds add करना वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक चैनल को सुस्क्राइब जरू कर दिएगा थेंक्यू